मैं उसे मार डालूंगा।
वो आ गया।
Hey guys, welcome back to the new video. तो आज के इस वीडियो के अंदर हम कवर करने वाले हैं हॉलीवुड की top 10 adventure science fiction action movies जिन्हें आप यूट्यूब पे इजीली वॉच कर सकते हो। और इन सारी की सारी मूवीज के लिंक्स आपको हमेशा की तरह इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर वॉच करने को मिलेंगे। तो हर बार की तरह इस वीडियो के अंदर भी मैं यही कहने वाला हूँ कि इन मूवीज को यूट्यूब पे अनऑफिशियल अपलोड किया जाता है, यानी कि इन मूवीज का कोई भरोसा नहीं होता कि मूवीज कब तक रहने वाली है यूट्यूब पे। तो अगर आप हॉलीवुड की latest movies and web series download करके वॉच करना चाहते हो तो आप हमारे Telegram चैनल्स भी ज्वाइन कर सकते हो, जिनके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर वॉच करने को मिलेंगे। तो काफी सारे लोग कह रहे थे कि भाई फुल मूवीज अपलोड क्यों नहीं करते आप और पार्ट्स में ही क्यों होती हैं सारी मूवीज। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि फुल मूवीज यूट्यूब पे ज्यादा देर तक नहीं टिकती, क्योंकि यूट्यूब उन्हें जल्द ही डिटेक्ट कर लेता है और उन्हें रिमूव कर देता है। तो इस वजह से मूवीज क्लिप वाइज अपलोडेड होती हैं और उन्हें यूट्यूब कुछ टाइम के लिए पकड़ ही नहीं पाता। इसी वजह से वो मूवीज कुछ टाइम के लिए यूट्यूब पे रह जाती हैं। तो ये मूवीज मैं भी अपलोड नहीं करता, बल्कि मुझे Instagram पे अपने व्यूअर्स की लिंक्स आती हैं, तभी ये लिस्ट बना के आप लोगों को प्रोवाइड करा देता हूँ। तो बाकी अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो गाइज क्या कर रहे हो यार, लाइक और सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है तो कर दिया करो।
इसकी आदत डाल लो।
नंबर 10 पे एक एक्शन थ्रिलर बेस्ड मूवी जिसका नाम है क्रिमिनल। ये मूवी आई थी 2016 में और इस मूवी को रेटिंग्स मिला 6.3 आउट ऑफ 10 IMDb पर। तो सीधा आते हैं प्लॉट पे। इस मूवी के अंदर हमें दिखाया जाता है एक ऐसा बंदा जिसकी मेमोरी को जेरी नाम के बंदे के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है ताकि वो एक खतरनाक हैकर को पकड़ सकें जो इस दुनिया को तबाही की तरफ लेके जा रहा है। बाकी आगे चल के इस मूवी के अंदर आपको नेक्स्ट लेवल का एक्शन भी देखने को मिलेगा और इस कहानी में क्या कुछ होने वाला है ये आप जानेंगे इस मूवी के अंदर।
उन्होंने मेरे साथ खिलवाड़ किया। उन्हें लगा कि उनका मकसद पूरा होगा, पर वो गलत थे।
9 पे Dawn of the Planet of the Apes, ये मूवी आई थी 2014 में और इस मूवी की रेटिंग्स मिला 7.6 आउट ऑफ 10 IMDb पर। तो ये एक science fiction action adventure movie होने वाली है जिसके अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है चिंपैंजीज की, जो एक गलतफहमी की वजह से इंसानों से जंग करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इस मूवी के अंदर हमें देखने को मिलेगा कि इंसानों और चिंपैंजीज के बीच क्यों वॉर स्टार्ट हो चुकी है और आखिरकार इसके पीछे मिस्ट्री क्या होने वाली है आप जानेंगे इस मूवी के अंदर। नंबर 8 पे वंडर वुमन 1984, ये मूवी आई थी 2020 में और इस मूवी को रेटिंग्स मिले 5.4 आउट ऑफ 10 IMDb पर। तो ये एक एक्शन एडवेंचर फैंटेसी मूवी होने वाली है जिसके अंदर हमें दिखाया जाता है कि ऐसा बंदा जो काफ़ी ज़्यादा कर्ज में डूब चुका होता है और उसके पास पैसे भी नहीं होते लोगों को देने के लिए, लेकिन उसके हाथ कुछ ऐसी चीज़ लगती है जिसकी मदद से, या फिर यूँ कहें कि उसके हाथ एक ऐसा स्टोन लगता है जिसकी मदद से वो कुछ भी कर सकता है, वो कोई चीज़ मांग कर उसे रियलिटी में ला सकता है। और बिल्कुल ऐसा ही होता है क्योंकि वो बंदा इस चीज़ को अपने लिए गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहा होता है। तो अब इसे रोकने के लिए सामने आती है वंडर वुमन। तो अब देखना ही है कि वंडर वुमन इस तबाही को फैलने से रोक पाती है कि नहीं, ये आपको पता चलेगा इस मूवी के अंदर।
नंबर 7 पे पैरानॉर्मल, ये मूवी आई थी 2012 में और इस मूवी को IMDb ने 7.0 आउट ऑफ 10 की रेटिंग दी है। तो बेसिकली एक फैमिली कॉमेडी एडवेंचर मूवी होने वाली है जिसके अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है नॉर्मन की, जो भूतों को देख सकता है, उनसे बात कर सकता है। दरअसल नॉर्मन के पास ये सुपर एबिलिटी होती है जिसकी मदद से वो ये सब कुछ कर रहा होता है, लेकिन वो जब लोगों को बताता है कि वो भूतों को देख सकता है, उनसे बात कर सकता है, तो उसका कोई भी यकीन नहीं करता, बल्कि लोग उसका उल्टा मजाक करते हैं। सडनली एक दिन नॉर्मन को पता लगता है कि जिस सिटी के अंदर वो रह रहा है वो एक श्रापित शहर है जिसमें 300 सालों बाद एक चुड़ैल जाग जाती है और इंसानों को ख़त्म कर देती है। 300 साल गुजरने से पहले अगर उस विच की कब्र पर जाके किसी ने उसे स्लीपिंग ब्यूटी की कहानी नहीं सुनाई तभी वो विच जिंदा हो जाएगी। तो आगे चल के इस मूवी के अंदर क्या कुछ होने वाला है ये आपको पता चलेगा इस मूवी के अंदर।
There's nothing wrong with being scared, Norman. So long as you don't let it change who you are.
Number 6 पे एक ड्रामा फैंटेसी मूवी जिसका नाम है टोक्यो रिवेंजर्स। ये मूवी आई थी 2021 में और इस मूवी को IMDb ने 6.4 की रेटिंग दी है। तो इस कहानी की स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है कि ऐसा इंसान जिसकी गर्लफ्रेंड की अचानक से मौत हो जाती है, यानी कि उसे किसी ने मर्डर कर दिया होता है और वो लड़का उसकी मौत के बाद डिप्रेशन में चला जाता है। लेकिन एक दिन उसके साथ कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से वो टाइम में पीछे चला जाता है और ये सब होने के बाद वो डिसाइड करता है कि वो किसी भी हाल में अपनी गर्लफ्रेंड को बचाएगा और अपने फ्यूचर को बदल देगा। तो अब आगे चल के इस मूवी के अंदर आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा ये आप जानेंगे इस मूवी के अंदर। नंबर 5 एक action science fiction adventure movie जिसका नाम है मॉर्टल इंजन्स। ये मूवी आई थी 2018 में और इस मूवी को रेटिंग्स मिले 6.1 आउट ऑफ 10 IMDb पर। तो बेसिकली इस मूवी के अंदर हमें दिखाया जाता है फ्यूचर वर्ल्ड जहाँ पे व्हीकल्स बिल्कुल भी नहीं चलती, यानी कि गाड़ियाँ नहीं चलती फ्यूचर में। वहाँ पे बड़े बड़े सिटीज़ लाइक लंदन गाड़ियों की तरह चलते हैं और वो अपने सर्वाइवल के लिए एक दूसरे के ऊपर अटैक करते रहते हैं। और इसके अलावा कहानी फोकस है एक ऐसी लड़की के ऊपर उसकी माँ को एक बंदे ने मार दिया था जिसकी वजह से वो अब उसे ढूंढ कर किसी भी हाल में ख़त्म करना चाहती है। तो बाकी इस कहानी के अंदर आगे चल के क्या कुछ आपको एक्शन साइंस फिक्शन एडवेंचर देखने को मिलेगा ये आपको पता चलेगा इस मूवी के अंदर।
उसे देखते ही ऐसा लगता है कि वो एक बिन तराशा हुआ हीरा है, लेकिन वो काफी अलग है। वो बहुत खूबसूरत है, एक अजूबा है।
4 पे गोस्ट बस्टर, ये मूवी आई थी 2016 में और इस मूवी को IMDb ने 6.9 की रेटिंग दी है। तो गाइस ये एक science fiction comedy fantasy movie होने वाली है और इस कहानी की शुरुआत में हमें 4 लड़कियों को दिखाया जाता है जिन्हें जॉब से निकाल दिया गया होता है। उसके बाद वो तीनों डिसाइड करती हैं कि वो अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करेंगी, यानी कि वो गोस्ट बस्टर्स बनेंगी और लोगों के लिए भूतों को पकड़ने का काम करेंगी। लेकिन ये मूवी उस वक्त एक नया मोड़ ले लेती है जब एक बंदा एक ऐसी मशीन बनाता है जो दूसरी दुनिया के भूतों को अपनी अर्थ पे लाना स्टार्ट कर देता है। तो इस मूवी के अंदर वो लड़कियां इन भूतों को रोक पाती हैं कि नहीं, ये आप जानेंगे इस मूवी के अंदर।
I don't really think that's a good idea.
Nope. Going to take off. Don't piss off the ghost. Really?
3 पे एक एक्शन साइंस फिक्शन मूवी जिसका नाम है ट्रॉन लेगेसी। ये मूवी आई थी 2010 में और इस मूवी को IMDb ने 6.8 की रेटिंग दी है। तो ये कहानी फोकस है सैम नाम के लड़के के ऊपर। जब वो छोटा था तो उसके फादर ने एक वर्चुअल रियलिटी गेम बनाई थी और उसके बाद वो कहीं गायब ही हो गया था। लेकिन जब सैम बड़ा होता है तो वो उस गेम को देखता है और उसे पता लगता है कि उसके फादर इस गेम के अंदर चले गए थे और इस वजह से सैम इस गेम की छानबीन करके उसके अंदर चला जाता है उस गेमिंग वर्ल्ड के अंदर अपने फादर को ढूंढने के लिए। वहां पहुंचने के बाद सैम का नजरिया ही बदल जाता है क्योंकि वहां पे एडवांस टेक्नोलॉजी को देखता है जो हजारों साल आगे होती है। तो अब सैम अपने फादर को उस गेम से बाहर ला पाता है कि नहीं, आप जानेंगे इस मूवी के अंदर।
Dad. Sam. Long time. You have no idea.
Number 2 पे एक एक्शन एडवेंचर मूवी जिसका नाम है थॉर लव एंड थंडर। ये मूवी आई थी 2022 में और इस मूवी की रेटिंग्स मिले 6.4 आउट ऑफ 10 IMDb पर। तो इस कहानी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है गौर नाम का इंसान जिसके सारे लोग भूख प्यास से मर जाते हैं और गौर का गॉड्स के ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीव होता है, लेकिन उसका यकीन तब खत्म हो जाता है जब उसकी बेटी उसके सामने ही दम तोड़ देती है और तभी से वो बन जाता है गौर the God butcher. तो बस यहीं से गौर निकल जाता है हर एक देवता को मारने के लिए। और इसी बीच कहानी फोकस करती है थॉर के ऊपर जो अब निकल जाता है गौर को रोकने के लिए। तो गाइस मूवी ठीक ठाक होने वाली है और अगर आप इसे फुल HD में डाउनलोड करके वॉच करना चाहते हो तो आप हमारे Telegram चैनल्स भी ज्वाइन कर सकते हो। Telegram का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।
तुम उन देवों की तरह नहीं हो जो अब तक मैंने मारे। तुम्हारे पास लड़ने की वजह है।
सो फाइनली गाइस नंबर 1 पे फियर the walking dead. ये एक सीरीज है जिसके अंदर टोटल 7 सीजन्स बन चुके हैं और इस वीडियो के अंदर आपको सीजन 1 के अंदर 2 एपिसोड्स देखने को मिल जाएंगे और वो होने वाले हैं एपिसोड 1 एंड 2। बाकी सीरीज को मैंने अभी तक वॉच नहीं किया, इसको लाने के लिए मुझे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था इसलिए मैंने इसको ऐड कर दिया है। बाकी मुझे लगता है कि कुछ हट के होने वाला है और हाँ यार इसे वन टाइम वॉच तो देना ही चाहिए। बाकी मैं खुद इसे देखना स्टार्ट करूंगा लेकिन मुझे टाइम ही नहीं मिलता। तो गाइज ये थी हमारी कुछ बेहतरीन Hollywood action adventure science fiction movies. उम्मीद है लिस्ट आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं किसी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care.
Yeah. Pull up on you like agency. ते तासरात मनफी. तुझ में डर है, I can sense it. Left you bloody just immenses. Fuck around till you come to your senses. मैं future और तू past tenses. लाजवाब, you do not have the answers.